नमस्कार, SANJIVAN POSITIVE PARENTING में आपका स्वागत है। बेबी के लाइफ के first five years are most important because यह वह फाइव इयर्स होते हैं जब बेबी को उसके लाइफ के लिए, उसके फ्यूचर के लिए health, happiness, mental alert, emotionally sound और सोशली कॉम्पिटेंट यानी सक्षम बनाने के लिए फाउंडेशन का काम करते हैं। Particularly research prove that first five years are important for brain development. According to UNICEF उसमें भी पहले तीन साल बहुत ही क्रुशियल, क्रिटिकल होते हैं बेबी के ब्रेन को विकसित करने के लिए। पहले तीन साल के जो एक्सपीरियंस होते हैं वह उसके ब्रेन के विकास पर इम्पैक्ट करते हैं, उसके लर्निंग स्किल पर इम्पैक्ट करते हैं, उसकी सामाजिक और भावनिक क्षमता पर भी उसका गहरा प्रभाव पड़ता है। बच्चे सबसे ज़्यादा फास्ट लर्न करते हैं उनके पहले थ्री इयर्स में, बाकी होल लाइफ की तुलना में, और इसीलिए first five years are very very important. इन पाँच सालों में बच्चों को आवश्यकता होती है आपके प्यार की, स्नेह की, प्रेम की, जिससे वह तैयार होते हैं ग्रो होने के लिए। और जब उन्हें उनकी सुरक्षितता का एहसास होता है तो वही कॉन्फिडेंस बिल्ड करता है आगे की ग्रोथ के लिए। बच्चे बड़े ही फास्ट ग्रो होते हैं जब उन्हें प्रॉपर न्यूट्रिशन डाइट मिलता है, उसके साथ उन्हें मिलता है प्यार, स्नेह, प्रोत्साहन, बौद्धिक विकास के लिए स्पेस। इसीलिए हमें जानना है कौन से एज में चाइल्ड डेवलपमेंटल स्टेजेस को एज अ पेरेंट हमें क्या करना चाहिए, जिससे हमें हमारे बेबी को एक अच्छा इंसान, successful person in every aspect of life हम बना सकते हैं। तो हम इस वर्कशॉप के अलग-अलग सेशंस में यह सब सीखेंगे और इम्प्लीमेंट भी करेंगे। हर माँ बाप चाहते हैं उनका शिशु बड़ा होकर सक्सेसफुल, लवेबल, फ्रेंडली, स्मार्ट, दयालु, आज्ञाकारी इन गुणों से युक्त हो। और यह उसमें आने के लिए एक जादू की छड़ी जो मैं आपको अभी बताने वाली हूँ, और वह है रिस्पॉन्सिव केयर, उत्तरदायी देखभाल। रिस्पॉन्सिव केयर यह प्रोसेस है ऑब्जर्वेशन की, यह प्रोसेस है आपके शिशु को समझने की, वह क्या कहता है, क्या कहना चाहता है, उसके शारीरिक और मानसिक आवश्यकताएं क्या है, उसमें क्या यूनिकनेस है, इन सभी को ऑब्जर्व करने की। आपको आपके पेरेंटिंग का पहला पड़ाव समझना है और वह है building powerful trusting relationship with your child.
आपको आपके बेबी को ऑब्जर्व करना है, आपके बेबी को प्यार, लाड, प्रेम से सपोर्ट करना है। बेबी यदि रोता है तो उसे आप जल्दी शांत करिए। यदि आप ऐसा करती है तो वह कंफर्ट फील करता है। रिसर्च में यह साबित हुआ है, जब समझो बेबी रोता है और उसे मम्मी जल्दी से शांत करती है तो वह कंफर्ट फील करेगा और ऐसा एहसास बार-बार यदि उसे होता है तो वो सिक्योर फील करने लगेगा अपने पेरेंट्स के साथ। वह ट्रस्ट फील करता है अपने मम्मी पापा के साथ and this create feeling of safety and security. और आगे जाकर यह बच्चे स्ट्रेस, टेंशन ना लेकर कॉन्फिडेंट, स्ट्रांग होते हैं, इंडिपेंडेंट हो जाते हैं, उनमें प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप हो जाती है। बहुत बार हमें लगता है यदि हम बच्चों को रोने ना देकर चुप करते हैं तो वह बिगड़ जाएंगे, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। रिस्पॉन्सिव केयर की पहली चाबी है बी अ गुड ऑब्जर्वर। आपका बेबी क्या करता है, कैसे करता है, उसका क्या कहना है, उसे क्या फील हो रहा है, यह आपको ऑब्जर्व करना है। उसके लाइक्स डिसलाइक के बारे में जानना है। Be a detective. Simple भाषा में आपको आपके बेबी के साथ उसके वर्ल्ड में जाकर खुद को उसके साथ ट्यून करना है, मैच करना है, सो that आप जो भी रिएक्शन दोगे उसका उस पर डीप इम्पैक्ट होने वाला है। फॉर एग्जाम्पल, बेबी रो रहा है और आप उस समय आप यदि खुद के एंगर, इरिटेबिलिटी को अच्छे से कंट्रोल करते हो और बेबी को जब वह रोता है तो बड़े ही लाड प्यार से उसे शांत करते हो, तो वह रिस्पॉन्स बेबी को जल्दी शांत करने में हेल्प करेगा और उसे कंफर्ट और सिक्योर फील होगा। इसी तरह से नरिश्ड चिल्ड्रन बड़े होकर दूसरों की भावना, फीलिंग्स अच्छे से समझते हैं। रिस्पॉन्सिव केयर की दूसरी चाबी है manage your own thoughts and reaction. आपको आपके मूड, फीलिंग्स, इमोशन को प्रॉपरली मैनेज करना है, स्पेशली जब आपका बच्चा आपका एंगर वाला बटन पुश करता है। फॉर एग्जाम्पल, समझो आप आपका कोई इम्पोर्टेंट वर्क कर रही हो और तब बेबी रो रहा है। आपने उसे प्यार से चुप करने का प्रयास किया, लेकिन वह रोते ही जा रहा है, रोते ही जा रहा है। तब आपको आ सकता है गुस्सा और हो सकता है आप चीखेगी, चिल्लाएगी। It's common reaction. लेकिन इसी फीलिंग्स, इमोशन को आपको प्रॉपरली मैनेज करना है। यहाँ पर अच्छा क्या है, बुरा क्या है, यह बात मैं नहीं कर रही हूँ, बल्कि आपका बिहेवियर आपके बच्चे के लाइफ टाइम तक इम्पैक्ट करने वाला है, थ्रू आउट लाइफ के लिए। इसीलिए आप यदि शांत रहकर आपके इमोशंस जैसे गुस्से को अच्छे से मैनेज कर पाए तो आपके हाथ होगा आपकी रिएक्शन कैसे होगी। ऐसा आप क्या करेंगे जिससे बेबी भी शांत होगा और आप भी कूल होगी।
इससे हमें सीखने मिलता है कि हम यदि रिस्पॉन्सिव केयर करते हैं तो वह गिफ्ट हम हमारे शिशु को उसके लाइफ टाइम के लिए दे रहे हैं और वही ब्लूप्रिंट हमारा शिशु उसके लाइफ टाइम के लिए लेकर जा रहा है। एक लविंग, केयरिंग, स्ट्रॉन्ग बॉन्ड आपके और आपके बेबी के बीच में बनने जा रहा है। तो इस सेशन में हमने समझा रिस्पॉन्सिव केयर कैसे करनी है, जिसमें हमें ऑब्जर्व करना है हमारे बेबी के लाइक्स, डिसलाइक, उसके मूड, फीलिंग्स, इमोशंस को। दूसरा, हमें मैनेज करना है हमारे खुद के इमोशंस, रिस्पॉन्स एंड रिएक्शन को। और इसीलिए हम यदि खुद को बेबी के साथ अच्छे से ट्यून अप करते हैं तो हमारा और बेबी का जो रिलेशन है, वो जो बॉन्ड है, वो लविंग, केयरिंग एंड स्ट्रॉन्ग ऐसे बन जाएगा। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और एंजॉय कीजिए पेरेंटिंग का हर क्षण SANJIVAN POSITIVE PARENTING के साथ। धन्यवाद।